मैं हूँ नफीसा खान और आप सुन रहे हैं फिल्मी बीट स्टार बॉस दा फोस अवेकन्स ने बॉक्स ओफिस पर सबसे तेज सौ करोर डॉलर का कलेक्शन करने वाली फिल्म का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है इस हॉलिवूट फिल्म ने सिर्फ बारा दिन में ये का नामा कर दिखाया है जेजे अब्राम्स डारेक्टिड इस फिल्म ने ग्लोबल बॉक्स ओफिस पर लगभग 109 करोर डॉलर कमा ली हैं वो भी सिर्फ बारा दिनों में इस फिल्म ने पहले के रिकॉर्ड होल्डर जुरासिक पार्क वर्ल्ड को भी पीछे छोड़ दिया है जिसने इस साल का 13 दिन में 100 करोर डॉलर पर पहुँचने का रिकॉर्ड बनाया था वैसे डेजी रिडली स्टार शेड़ अफ दा अम्पार ने नौथ अमेरिका बॉक्स ओफिस में स्क्रिस्मस विकेंड पर सबसे बड़ी ओपनिंग पाने वाली फिल्म बन चुकी है इस फिल्म ने 15.35 करोर डॉलर कमाये था और इसकी घरेलू कमाई मिला कर 54.46 करोर डॉलर हो गए थे जहां स्टार वॉस मूवी बॉक्स ओफिस चार्ट पर शीश पर है वहीं कुछ नई रिलीजस थेटर में लग चुकी है इसी बीच डैविड और रूसेल की जॉई तीसे नंबर पर रही जो 2896 थेटर में लगी और 1.75 करोर डॉलर की कमाई की वैसे स्टार वॉर की सीरीज खुद में एक रिकॉर्ट बना चुकी है स्टार वॉर सीरीज की ये आठवी मूवी है अब तक इस सीरीज ने दुनिया भर के बॉक्स आफस में 561 करोड यानि की करीब 3700 करोड रुपे से ज्यादा का कलेक्शन किया है भई ये स्टार वॉर्स है तो कलेक्शन भी सुपरस्टार ही होगा फिलहाल इसी खबर के साथ फिल्मी बीट में बस इतना ही